Hi everyone, welcome to my channel stock market unlimited. देखिए, मैं पिछले वीडियो में ये सारी option chain वगैरह plus F I I D I Is वगैरह का डेटा ना पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुका हूँ, तो किसी को देखना हो तो आप मेरे प्रीवियस वीडियोस में जाके देख सकते हैं। इस वाले वीडियो में हम लेवल्स देख लेते हैं कि क्या लेवल्स बन के आ रहे हैं, कहाँ पे किस तरीके की अपॉर्चुनिटी हमें मिल सकती है। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम Nifty डिस्कस कर लेते हैं ना, तो Nifty के अंदर जो आज का लो लगा है, मतलब फ्राइडे का जो लो था 19253 या 252 वाला लेवल आप मान के चलिए, जब तक मार्केट इस लेवल के नीचे 15 मिनट की क्लोजिंग नहीं देगा तब तक हम शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी नहीं देखेंगे मार्केट के अंदर, ठीक है। ऑल्दो हमारे टारगेट्स अगर इसके नीचे 15 मिनट की क्लोजिंग आती है तो हमारे टारगेट्स फिर 19196 तक के होंगे। अगर इस लेवल के नीचे क्लोजिंग नहीं आती, सपोज कीजिए यहाँ से कोई विक बन जाती है ऊपर की साइड की या कुछ हो जाता है, तो हम एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी यहाँ से देख सकते हैं, बस उस विक तक का ही एसएल लगा के, ठीक है, क्योंकि उसके नीचे अगर मार्केट आया तो काफ़ी एसएल होंगे लोगों के जो ट्रिगर होंगे, जिसकी वजह से एक तेज़ी से नीचे की तरफ का मूव मिल सकता है, तो इसका ध्यान रखिएगा। अगर ऐसे क्लोजिंग नहीं आती यहाँ पे तो हम यहाँ से एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, उसके टारगेट्स आप इस वाले लेवल तक के रखिएगा, विच इज़ 19340 का लेवल है। अभी देखिए गिफ्ट Nifty जो है वो बिल्कुल साइडवेज ही है, जहाँ पे हमारी क्लोजिंग आई थी वहीं के आसपास है। तो अगर कोई मार्केट गैप अप वगैरह करके खुलता है ना इस वाले एरिया पे, तो हमारे लिए ना एक तरीके से नो ट्रेडिंग जोन के अंदर होगा वो, क्योंकि देखिए यहाँ से मार्केट ऐसे भी आ सकता है नीचे और ऊपर की तरफ भी निकल सकता है, तो हमें पता नहीं है यहाँ पे क्या करना है, तो इसलिए हम अवॉइड करेंगे। उसके लिए बेस्ट पॉसिबल सिनेरियो क्या रहेगा, मैंने जैसे कॉल राइटर और पुट राइटर का ग्राफ आप लोगों के साथ डिस्कस किया हुआ है, उसका मैं वीडियो जो है यहाँ आई बटन में भी डाल दूंगा, आप चेक कर लेना, उस वीडियो को देख लीजिएगा, वो वाला आपकी वीडियो हेल्प कर देगा। तो आप साढ़े दस ग्यारह बजे के आसपास ना उसमें जिस तरीके की पोजीशंस बन रही होंगी उसके अकॉर्डिंगली अपॉर्चुनिटी देखिएगा मार्केट में। अगर मार्केट जब तक इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग नहीं देता, 19388 वाला लेवल जो है, जब तक इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग नहीं देता तब तक कोई बाइंग की अपॉर्चुनिटी हमें देखनी नहीं है। बिकॉज देखिए चांसेस क्या हो सकते हैं, अगर मार्केट इसी वाले लेवल से सपोर्ट लेके ऊपर चला जाता है ना, तो हो सकता है मंडे ट्यूसडे को यहीं कहीं पे रुक जाए और ट्यूसडे के बाद फिर एक सडन डिप आ जाए मार्केट के अंदर, ठीक है, तो इसका ध्यान रखिएगा थोड़ा। अगर इस लेवल के ऊपर 15 मिनट की क्लोजिंग आएगी और अगर वो क्लोजिंग यहीं से आती है, सपोज कीजिए यहाँ मार्केट खुलता है और यहाँ, तब तो मैं कहूँगा आप अवॉइड करना ऊपर की साइड का ट्रेड लेने के लिए, ठीक है। अदरवाइज अगर यहीं कहीं पे मार्केट खुल जाता है, सपोज कीजिए गैप अप ही अच्छा खासा खुलता है और पहली 15 मिनट की क्लोजिंग ऊपर की आ जाती है, तो आप एक बाइंग अपॉर्चुनिटी देख सकते हो, जिसके टारगेट्स फिर आपके 19460 तक भी हो सकते हैं। नीचे की साइड का देखिए मैंने आपको बता ही दिया है, 15 मिनट की क्लोजिंग इस लेवल के नीचे मिलनी चाहिए, तो पहला टारगेट आपका ये होगा 19196 का, दूसरा टारगेट आप 19152 का रख सकते हैं। इसके बाद अगर हम Bank Nifty देख लेते हैं तो देखिए Bank Nifty के अंदर मैं आपसे बोलूंगा इस लेवल के बीच में अवॉइड करना, काफ़ी बड़ी रेंज निकल के आ रही है, ऑलमोस्ट 400 पॉइंट की रेंज है ये, ठीक है। इस रेंज के बीच में बिल्कुल अवॉइड कीजिए मार्केट को। 44,067 और नीचे की साइड में ये 43,601 का जो लेवल है, बिकॉज देखिए बोलने को मैं ये लेवल भी बोल सकता हूँ आपसे 43,744 के आसपास का जो लेवल है कि इसके नीचे 15 मिनट की क्लोजिंग आ जाए तो आप एक शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, बट वो भी रिस्की रहेगा थोड़ा। ऑल्दो आप ले सकते हो बट रिस्की ट्रेड है वो, अगर किसी को इस वाले लेवल पे लेना हो शॉर्टिंग का। टारगेट्स अगर इसके नीचे की क्लोजिंग आती है यहाँ से तो हम टारगेट्स अपने यही रखेंगे 43,474 के। ऑल्दो सेफ साइड होने के लिए पहला टारगेट 43,601 का रख सकते हैं, जो यहाँ से ही शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। अदरवाइज अगर इस लेवल के नीचे 43,601 के नीचे हमें क्लोजिंग मिलती है तो हम एक शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी देखेंगे जिसके टारगेट्स हमारे 43,474 तक के होंगे। ऊपर की साइड में तो देखिए जब इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग आएगी 4467 के ऊपर तभी हम देखेंगे, और टारगेट्स हमारे फिर इस लेवल तक के हो सकते हैं यहाँ पे 44,300 तक के। बट ऐसा नहीं होगा कल कल में ही हो जाए। अगर मार्केट में अच्छा खासा गैप अप होता है ना, यहाँ कहीं पे मार्केट गैप अप होता है, तब 15 मिनट की क्लोजिंग, पहली 15 मिनट की क्लोजिंग इस वाले लेवल के ऊपर आ जाती है, तब हम देखेंगे वो बाइंग की अपॉर्चुनिटी और उसके टारगेट यहाँ पे रखेंगे। अदरवाइज अगर यहाँ कहीं पे खुल रहा है मार्केट और ऊपर की तरफ जा रहा है तो हम अवॉइड करेंगे फर्दर ऊपर की साइड का ट्रेड। अभी देखिए Fin Nifty के अंदर भी जैसा Bank Nifty के अंदर वाला सिनेरियो है, सिमिलर वही सिनेरियो है। इस जोन के अंदर 19623 से लेके 19422 है ना, ऑलमोस्ट 200 पॉइंट का ये जोन निकल के आ रहा है। इस जोन के अंदर अवॉइड कीजिए, कोई पॉइंट नहीं है। किसी को अगर करना है तो वो ये ज़रूर कर सकता है कि हाँ ये वाला एक लेवल है 19520 का, अगर मार्केट यहाँ कहीं साइडवेज खुलता है और इस लेवल के ऊपर 15 मिनट की क्लोजिंग देता है 19520 वाले लेवल के ऊपर, तब आप एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी देख सकते हो जिसके टारगेट्स आप रखना यहाँ के 19600 के। ये एक अपॉर्चुनिटी आप देख सकते हो, बट ये रिस्की रहेगी। मैं तो आपसे कहूँगा कि अवॉइड ही कीजिएगा इस जोन के अंदर। इसके नीचे 15 मिनट की क्लोजिंग आती है तो पहला टारगेट आपका 19363 का रहेगा, दूसरा टारगेट हमारा 19330 के आसपास तक का रहेगा, ठीक है। तो आप इसको मार्क कर लेना इन दो लेवल्स को। अपसाइड तो देखिए अगर कोई बहुत बड़ा गैप अप खुल जाता है मार्केट यहाँ पे कहीं खुल जाए और पहली 15 मिनट की क्लोजिंग इसके ऊपर आ जाए 19623 के ऊपर, तो हम टारगेट्स अपने 19706 के लगाएंगे, ठीक है। अदरवाइज अगर इसी जोन में रहता है ना मार्केट, सपोज कीजिए यहाँ से रिजेक्शन लेके मंडे के दिन बढ़ गया, ट्यूसडे के दिन भी यहीं रह गया, तो फिर हो सकता है उसके बाद एक अच्छी डिप आ जाए मार्केट में, तो इसका ध्यान रखेंगे हम। So this is my analysis for tomorrow. Thank you for watching my video guys. Have a good day.